डियर स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे वस्त्रों की मरम्मत, फटे हुए कपड़ों की मरम्मत। तो अगर घर में किसी कपड़े की सिलाई उधर जाए तो उसे तुरंत सिल लेना चाहिए। अगर आपने देर की तो कपड़ा ज़्यादा उधर सकता है, ये तो आपको पता ही है। अच्छा तो यही होगा कि मशीन से बखिया कर ले, परंतु यदि घर में मशीन ना हो तो चिंता की बात नहीं है, आप हाथ से भी बखिया कर सकते हैं। रफू करना, छोटे छोटे छिद्रों को रफू करने करके आप उन्हें ठीक कर सकते हैं। रफू करने के लिए बिल्कुल मिलते जुलते रंग का धागा लें। यदि हो सके उस कपड़े के सिलाई वाले भाग से एक धागा खींच लें और फिर उसी धागे से रफू करें। रफू करने करने के लिए पहले लंबाई के धागे डाल लें। उसके बाद जैसे चटाई बुनते हैं उसी प्रकार उसी तरह से एक धागा ऊपर और एक धागा नीचे रखते हुए आड़े धागे डाल लें। आपका कपड़ा रफू हो जाएगा। रफू करने से फ़ायदा यह है कि कपड़े की मरम्मत हाथ के हाथ हो जाती है और देखने में पता भी नहीं लगता है ये रफू है। पैबंद लगाना, अगर किसी चीज़ से अटक कर सीधा कट जाए तो क्या करेंगे, उस पर मशीन से या हाथ से सिलाई कर लीजिए। यदि किस किसी कपड़े की फटी हुई जगह पर दूसरे कपड़े का टुकड़ा लगा कर भी आप उस उस पर मरम्मत कर सकते हैं। इसे पैबंद लगाना कहते हैं। जितना बड़ा छेद है उसे डेढ़ सेंटीमीटर कपड़ा चारों ओर ज़्यादा लें। फिर इसे चारों तरफ से थोड़ा मोड़ते हुए छेद के नीचे टाँक लें। छेद के किनारे को भी सफाई से अंदर मोड़ कर टाँका लें। एक बात ध्यान ज़रूर रखें कि पैबंद का कपड़ा मिलता जुलता हो। कपड़े में से पैबंद आड़ा ना लगाए या देखने में भद्दा लगता है, इस बात का ध्यान रखें। देखिए पुराने कपड़ों का सदुपयोग। शर्ट, तो शर्ट है तो बड़ी शर्ट में से छोटे बच्चे की शर्ट बनाई जा सकती है। इसके अलावा थैला, बिछौना, रुमाल आदि बना सकते हैं। पैंट, बड़ी घिसी पैंट में से आप बना सकते हैं छोटे बच्चों की पैंट, निक्कर, थैला, तकिए का गिलाफ। कुर्ता, तो इसका सदुपयोग आप इस प्रकार कर सकते हैं। छोटे बच्चे की शर्ट, छोटे बच्चे की फ्रॉक, झबरा, सुंदर बैग, गद्दी का खोल, मशीन का कवर, बच्चे का बिछौना, बच्चे की ओढ़ने की चादर, रजाई का खोल, तो तकिए का गिलाफ, गद्दी का कवर, बच्चे का बिछौना, लंगोट, बच्चे की ओढ़ने की चादर। पुरानी साड़ी में तो गद्दे का खोल, तकिए का गिलाफ, बिछौना, बच्चे का बिछौना, फ्रॉक, झबरा, बच्चे का लहंगा, मेजपोश, थैला, बच्चे की ओढ़ने की चादर। कपड़े का चयन, देखिए कपड़े का चयन हमें बहुत सोच समझ के करना चाहिए। देखिए रजाई कवर, तो सूती कपड़ा थोड़ा मोटा, बड़े अर्ज का और सफ़ेद लेना चाहिए। थैला सूती मो सूती मोटा कपड़ा और कपड़े का रंग थोड़ा गहरा हो तो अच्छा लगता है। तकिए का गिलाफ, तो सूती कपड़ा पापलीन, लट्ठा इत्यादि कपड़ा ही खरीदना चाहिए। पेटीकोट तो पेटीकोट बनाने के लिए हमें सूती कपड़ा ही लेना चाहिए। लट्ठा, पापलीन इत्यादि कपड़े का बनाया जा सकता है। पेटीकोट बनाने के लिए हमें लंबाई का दुगना कपड़ा लेना चाहिए। झबला यह छोटे बच्चों का वस्त्र है। झबला के लिए हमें सूती, रूबिया व पापलीन से नर्सरी प्रिंट वाला कपड़ा हो तो ज़्यादा अच्छा लगता है। झबले अधिकतर हल्के रंग के ही अच्छे लगते हैं। कच्छा या लड़कों व आदमियों के पहनने वाला वस्त्र है। इसे सूती, लट्ठा, पापलीन इत्यादि कपड़ों का बनाया जाता है। इसके लिए अगर हम हल्के रंग का चयन करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। समीज़ यह लड़कियों का नीचे पहनने वाला वस्त्र है। इसे बनाते समय में ध्यान रखें कि कपड़ा सफ़ेद रंग का हो। कैम्ब्रिक, वायरल इत्यादि सूती कपड़े ही खरीदें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।